आप क्यों हंस रहे थे यार? आप तो हंसते रहते खाम खाई अच्छी अच्छी बात नहीं है वैसे। आ, आपके कैबिनेट मेंबर थे।
sports स्पोर्ट्समैन स्पिरिट है सर, दिखाने दें इनको।
हाँ सो थोड़ी सी <laughs> मुझे एक बात बताएं, कल की डेवलपमेंट्स के बाद, आज आज की इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, मेरा ख्याल अब हुकूमती इत्तेहाद के पास 177 नंबर टोटल, सिंध हाउस में तकरीबन 22 के करीब अरकान आपके टूटे पड़े हैं, वो आप बचेंगे कैसे?
कर लेना फिर अगर इतने कॉन्फिडेंट है, इतनी सब चीज़ें हो गई हैं और सब इतने असूल पे जा रहे हैं।
तो हो रही है ना,
अमीन साहब मेरे भी कोलीग रह चुके हैं, अच्छे इंसान हैं, बड़ा एहतराम है इनका, लेकिन हमसे कह रहे थे कि हमारे मिसिंग पर्सन का मसला है, हमारी एफ आई आर का मसला है, हमारे दफातर का मसला है। अब जिस जगह पे गए हैं वहाँ ये तीनों डिमांड ख़त्म हो गई है। ये तीन डिमांड नहीं है। वहाँ हमें के एम सी दे दो, हमें मेयरशिप दे दो, हमें सूबाई हुकूमत में हिस्सा दे दो, हिस्सा दे दो बस। तो अगर हिस्सा देने वाली चीज़ थी तो हमें बता रहे थे। मैं तो कायल हूँ इस चीज़ का कि अगर इस कॉफ़ी की कीमत पाँच सौ रुपये है तो व्यापारी होने के हिसाब से, कारोबारी होने के हिसाब से मैं साढ़े पाँच सौ दे सकता हूँ, साढ़े पाँच हज़ार नहीं दे सकता।
एमक्यूएम का कॉन्ट्रैक्ट ले आए,
तो जितनी जिसकी जितनी बोली है उस हिसाब से लगी, बट ठीक है, जो नहीं लगी तो मैं चलते चलो।
बोलियां लगी हैं जनाब, ये क्या इल्जाम लगा रहे हैं?
आपके शो पे जावेद लतीफ़ आपके शो पे जावेद लतीफ़ साहब ने कहा है हम हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपके शो पे कहा है, क्लिप पड़ी है आपके पास।
हाँ
देखिए देखिए मेरी बात सुने, ये भी बुजदार साहब भी कुछ दिनों में आके बताएंगे और कुछ लोग जो छः सात एम पी एज है पंजाब में वो भी बताएंगे कि क्या बोली लगी थी
कहा बोलियां लगी है कोई?
किसकी?
उनके ऊपर, क्या बोली लगवाई गई उस वक्त जब इन्होंने वो जो सात हमारे अरकान मुनहरफ किए नून लीग के पंजाब में, वो भी बताए ना क्या बोलियां लगाई हैं वहाँ पे।
हाँ
देखें जब अपने सर पे, जब अपने मेरी मेरी जान एक
सर हम तो
बाड़ा साहब इसको डिफेंड ना कीजिएगा, कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने एमपीए से मुलाकात की है, ये नहीं हो सकता कि उनका मुनहरफ आदमी हराम है और आपके पास आने वाला मुनहरफ हलाल है, ये तो नहीं हो सकता ना।
मेरी बात सुने, हाँ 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 वो exactly
You can't play wicket.
एक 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 बिल्कुल सही कहा आपने, मैं मानता हूं।
देखें रूल्स ऑफ the देखें देखें रूल्स ऑफ the मैं नहीं नहीं एक मिनट, नहीं नहीं देखें देखें देखें
पैंतीस साल से चोरी चकारी बेईमान करके ये हलाल हो गए, हमने नेक काम किया हम हराम हो गए। वाह वाह
ये किसने
वो
वाह वाह, ये Pakistan की
कहा?
एमक्यूएम नहीं नहीं
हिस्ट्री है। यही हुआ ना,
नहीं नहीं मैं ये थोड़ी कह रहा हूं।
नहीं नहीं ए,
यही हुआ ना इमरान
ओ भाई,
ए, एक मिनट फैसल, मैं
खान साहब का क्या हो रहा है?
you were played out, I it's not my fault.
जरा मैं जरा बात सर मैं मैं आपको दो मैं एक बड़ी स्टेटमेंट अहम एक अहम बात करना चाहता देख देखिए मेरी बात सुन, मैं एक बड़ी अहम बात करता हूँ।
We will we will play till the last ball and we'll play all the way, remember that.
मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ Pakistan हूँ मिसाल के तौर पे, मेरी एक obligation as a prime minister है, एक मेरा पर्सनल इंटरेस्ट है। मेरा पर्सनल इंटरेस्ट जो है वो ये है कि मैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का दफा करूं। दूसरा मेरी प्राइम मिनिस्टर की एक ऑब्लिगेशन है कि मैंने Pakistan के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का और अपने ओथ का भी मैंने एहतराम करना है, उसके ऊपर निभाना है मैंने ओथ। तो क्या मेरा पर्सनल इंटरेस्ट मेरे जो प्राइम मिनिस्टर के ऑब्लिगेशंस के ऊपर आ जाएगा? ये ये कर रहे हैं, ये अपने पर्सनल इंटरेस्ट को, अपने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को बचाने के लिए ये अपने तमाम उन ममालिक पे चढ़ दौड़े जिनसे इनको कुछ समझ नहीं आ रही थी कि इनके क्या ऑफिस। ट्रंप साहब के होते हुए तो ये कभी नहीं आए।
वोट का वोट को इज्जत देने का बयानिया आज कहां मर गया इनका।
देखिए मेरी बात सुने ना, नहीं नहीं मेरी मेरी एक मेरी बात सुने, ड्यूरिंग the tenure of, नहीं नहीं एक मिनट का, का, ए, एक मिनट मेरी मेरी मैं मेरी बात तो सुने, एक मिनट मेरी बात, ए, ए फैसल फै, फै, फैसल ए, एक मिनट एक मिनट जरा मुझे सम अप करने, एक मिनट मुझे जरा सम अप करने दे, एक मिनट एक मिनट या सम अप तो करने प्लीज, ओ भाई सब सम अप
आज ये सारे जिनकी गालियां देते थे, गलीज गालियां देते थे, उनको झप्पी डाल के बैठे हुए प्रेस का शर्म भी नहीं आ रही इनको। जब ये क्लिप टीवी पे चलते हैं तो शर्म नहीं आती। भाई है, ठीक है, ये एक अपनी फैमिली में, इसका तो नहीं, मैं जनरल बात कर रहा हूं, ये सारे टोला जो था इनको शर्म नहीं आती, गाली देने के बाद ही शर्म नहीं आती।
नहीं
करने सब बड़े।
अच्छा ओके,
अब देखिए nawaz sharif साहब ने जब न्यूक्लियर टेस्ट किए in response to India, nawaz sharif साहब को क्लिंटन के टेलीफोन आए, कहा कि ना करें, इंटरनेशनल एक सिनारियो है वो डिस्टर्ब होगा पावर गेम।
वो भागे भागे चले भी गए थे वहां।
जब हमारा सीपेक था, जब हमारा सीपेक और था, हमें भी पता है कि इकोनॉमिक, देखिए देखिए हमारी
इसका मतलब है कि आप कुछ करने जाते हैं तो एक सेकंड एक सेकंड, इसका आप ये कह रहे हैं कि आप कुछ करने जाते हैं तो America से फोन आते हैं,
सर मेरी ये बात सुने, देखिए जो इंटरनेशनल, आपको पता है इंटरनेशनल एक पावर गेम है, वी शुड अंडरस्टैंड दैट कि ये ये सारे we have to live with that.
धमकियां लगती हैं, एंड लिव विद इट,
हम एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, आईएमएफ से हमने पैसे लिए हुए हैं।
तो उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो आपने जब मियां साहब, और सर मेरी बात तो सुन लें, मैं क्या जब मियां साहब बाहर निकले थे, जीटी रोड से गए थे, तो हमारी भी एक पावर गेम है इंटरनल, तो वो जो खलाई मखलूक खलाई मखलूक करते थे, आप अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रहे थे, इन्होंने इसको सोचा कि मैं अगर बैरूनी साजिश की बात करूंगा तो ये मेरे सर्वाइवल की लड़ाई है।
मुझे ये बताएं, देखें हम चाहते, देखें नहीं, हमने हमने ये हमने हमने देखें देख देखें nawaz sharif साहब ने कभी भी किसी दोस्त या किसी भी ममालिक पे ये इल्जाम नहीं लगाया कि मेरे खिलाफ तुम साजिश कर रहे हो।
तो आप तो आपका दोस्त इंडिया था।
हो सकता है कि यार आप मुझे ये बताएं कि कितने पाकिस्तानी शहरी इस वक्त पाकिस्तानी ओवरसीज America में है और कितने पाकिस्तानी ओवरसीज जो है वो इस वक्त रशिया में है, कितने पाकिस्तानी ओवरसीज यूरोप में है। आपको ये देखना है कितने वो ओवरसीज पाकिस्तानी रेमिटेंस भिजवा रहे हैं, उन पाकिस्तानी ओवरसीज का उन ममालिक में क्या फ्यूचर है।
अच्छा सर, आप आपने सम अप कर लिया सर,
आप उस मुल्क को अपने खिलाफ, मुल्क का वजीर आजम, सर एक मिनट, मुल्क का वजीर आजम इल्जाम लगा रहा है उनके ऊपर। चले मैं आई डोंट, मैं इस तरह नहीं ब्लेम करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ ये कहूंगा कि इंटरनेशनल रिलेशंस में हमें ये पता होना चाहिए, किसी भी Pakistan के सरबराह को, स्टेट को ये पता होना चाहिए कि परमानेंट ना दोस्त रहते हैं ना दुश्मन रहते हैं।
वो तो हम देखा, वो तो हम देख रहे हैं।
हमारी पॉलिसी, हमारी पॉलिसी क्या थी देखें ना, आपको ये तो आपको ये समझ आनी चाहिए।
एक एक सेकंड, एक सेकंड, एक, एक सेकंड रुक जाए।
अगर आपको अफगान वॉर के दरमियान देखें ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਾਂ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਨ ਅਲ-ਅਕਵਾਮੀ ਅਮੂਰ ਵੀ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ।
वो ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੌਣ
ਪਰਵੇ ਪਰਵੇਜ਼ ਇਲਾਹੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਡਿੱਗਣਗੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਮਝ ਆਏਗੀ ਕਿ ਕਿਸ ਭਾਅ ਵਿਕਦੀ ਹੈ। अभी तक इनको पता नहीं है किस भाव बिकती है, इनको हम समझा रहे।
वो आप इनका आपका जवाब ये बनता, जब उन्होंने कहा पता लग गया, कहें ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ 10 साल पहले पता लग गया।
काशिफ साहब देखें, लॉजिकल आर्ग्यूमेंट, लॉजिकल आर्ग्यूमेंट ये है, करने करने कर ब्रेक ले ले, ब्रेक ले ले, नहीं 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 ब्रेक ले ले।
10 साल नहीं, 20 25 साल। ब्रेक ब्रेक के बाद चले क्विकली क्विकली अगर 40 सेकंड की कर ले कर ले 40 सेकंड एक ब्रेक लेते नाज़रीन। ब्रेक के बाद अब नंबर्स तो ओवरवेलमिंगली ऑपोजिशन के हाथ में है। गवर्नमेंट अगर बच सकती है, मुझे ये वाडा साहब बताइएगा बाद में, अगर आप बच सकते हैं तो कैसे बच सकते हैं? ये सबसे बड़ा कि प्राइम मिनिस्टर का अस्सी फीसद सर्वाइव कर जाऊंगा, ये कॉन्फिडेंस कहां से आ रहा है? इसके और बात करते हैं एक ब्रेक के बाद।